कुछ लोग हैं, मुझे नहीं पता वो पैदा कैसे हुए हैं या फिर वो किसी दूसरे प्लेनेट से हैं, क्योंकि इन मंद बुद्धियों को मुझे नहीं पता कि आजादी का मतलब या क्या समझते हैं। आजाद देश में रहते हुए वो आजादी के नारे लगाते हैं। इसको मैं बड़े सिंपल तरीके से समझाता हूं। आपके सामने एक प्लेट रखी हुई है, खाना रखा हुआ है, शुद्ध एकदम बिल्कुल ताजा खाना है, आप उसको खा, मतलब आपके सामने रखा खाने के लिए, और आप खाने की बजाय, उस खाने को खाने की बजाय मतलब चिल्ला रहे हो मुझे खाना दो, मुझे खाना दो। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब तो यही होगा ना कि दिमाग खराब है, उसका इलाज कराने की जरूरत है। सेम चीजें इसी इस सीरीज के अंदर भी हैं। ये बेवकूफ लोग अपना बेवकूफी लिस्ट में नाम दर्ज कराने के लिए नारे लगाने शुरू करते हैं, आजादी आजादी। मुझे नहीं पता किस चीज की आजादी चाहिए, मतलब क्या समझते हैं इस देश को ये, मतलब ये देश गुलाम है या फिर इनको गुलाम बना के रखा गया। भारत पूरी दुनिया में डंका बजाता है अपना लार्जेस्ट डेमोक्रेसी होने का, और इन बेवकूफों को मुझे नहीं लगता कि डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र का मतलब भी पता है। सिर्फ इन्होंने ये वर्ड सीख लिया लोकतंत्र, इन्होंने पढ़ा कुछ भी नहीं पढ़ा। मुझे नहीं लगता कि इनको रिपब्लिक का, डेमोक्रेसी का, इंटीग्रिटी का इनको कोई मीनिंग भी पता होगा, इनको कॉन्स्टिट्यूशन भी पता होगा कि एक्चुअल में कॉन्स्टिट्यूशन एक बुक है, उसमें कुछ लिखा गया है, कैसे रूल है, कुछ भी इनको मुझे नहीं लगता कुछ भी पता है। बेवकूफों ने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से एक डिग्री ली है, मुझे पक्का डेफिनेटली इन्होंने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से ही डिग्री ली है या Facebook से या फिर सोशल मीडिया से इन्होंने डिग्री ले रखी है। इनको घंटा कुछ नहीं पता यार, सच्ची में। मैं इसकी जगह कुछ और कहने वाला था, बट अपनी भावनाओं को मैंने बहुत कंट्रोल कर रखा है, क्योंकि जैसी ये सीरीज है ना, बहुत ज्यादा गुस्सा आया इस सीरीज को देखकर। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Tandav web series के बारे में। इसे अमेजॉन प्राइम वीडियो पर रिलीज किया गया। टोटल इसके अंदर नाइन एपिसोड है, नो नो एपिसोड मायने रखते हैं इस चीज को। इसे डायरेक्ट किया है अली अब्बास जफर ने। ये इंसान बहुत महान है यार। इसके अंदर कास्ट है Saif Ali Khan, Dimple Kapadia, SunilGrover, Mohd. Zeeshan Ayyub और भी बहुत सारे कलाकार हैं, अब मैं उनके नाम नहीं लेने वाला हूं। ये पूरी की पूरी सीरीज फुल ऑन प्रोपोगंडा है। मतलब इसके अंदर कैसे मुसलमानों को भड़काया जाना है कि मतलब उनको ये दिखाया जाना कि देखो देखो यार मुसलमानों को बिना वजह मारा जा रहा है, इनको बिना वजह पकड़ा जा रहा है, इनको बिना वजह शूट आउट किया जा रहा है। साफ तौर पर ये इनको दिखाने की कोशिश की है। लोगों में एक तरीके से ये डालना, उनके दिमाग में ये डालना कि देखो यार इस देश में क्या हो रहा है, लोकतंत्र खतरे में है। कि कौन है यार लोकतंत्र समझाने वाले कि तुमने कभी, तुम्हें सच कह रहा हूं, तुम्हें पता भी है लोकतंत्र का मीनिंग क्या होता है, तुम्हें पता भी है ये देश पूरी दुनिया में कहां स्टैंड करता है। फिर स्टार्टिंग में एक सीन आता है जिसमें Mohd. Zeeshan Ayyub एक जो है वो एक अभिनय कर रहे हैं, जिसमें वो शिवजी, भगवान शिवजी बने हुए हैं, तो वहां पर उनके मुंह से एक निकलती है व्हाट द, मतलब आपको पता है एफ से स्टार्ट होने वाला है, वो वर्ड क्या है।
इस चीज का मतलब क्या बनता है? तुम एक फेथ का, एक धर्म का, एक भगवान का रोल वहां पर अग्रे कर रहे हो तो अपने आप को कंट्रोल करो। या जो राइटर है, जिस, जो भी इसके मेकर्स हैं, जो वाहियात सोच लेके बैठे हुए हैं, तुम्हें मतलब बिल्कुल भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग इस चीज पे हर्ट होते हैं, उनको बुरा लगता है कि कोई उनके फेथ के खिलाफ कुछ बोल रहा है। क्या ये कोई मुश्किल काम है कि एक एंटरटेनमेंट को फेथ और धर्म, धर्म और एक एंटरटेनमेंट को अलग करके लोगों के सामने रिप्रेजेंट किया जाए? अगर आप धर्म के ऊपर बता रहे हो तो एक अलग से धर्म चीज बताओ ना, वहां पर अच्छी अच्छी चीजें बताओ, लेकिन ये धर्म को उसमें गाली गलौज घुसेड़ना ये कहां तक जायज है यार? पूरी की पूरी वेब सीरीज इतनी वाहियात है, गालियां उसके अंदर इतनी घटिया घटिया भरी पड़ी हैं। मैं बहुत बार ये कह भी चुका हूं कि देखो, इतनी घटिया सोच लेकर अगर तुम ऐसी ही चीजें बनाते रहे तो एक दिन आएगा तुम्हें कोई भी पूछने वाला नहीं है और लोग देर सवेर ये जान जाएंगे कि ये जो लोग हैं इस जैसी सीरीज और भी पहले सीरीज आती हैं, जैसे पाताल लोक आ चुकी है, लक्ष्मी आ चुकी है, इतनी घटिया घटिया मूवीज सीरीज आ चुकी है, लोगों को ये पता चल चुका है कि, और धीरे धीरे जो और भी लोगों को पता चल जाएगा कि ये जो लोग हैं इसके मेकर्स हैं, इनका दिमाग में सिर्फ कचरा भरा हुआ है, ये जो लोग हैं सिर्फ और सिर्फ सांप्रदायिक जहर घोलना चाहते हैं लोगों के बीच में, इनसे देश का भला तो होना है नहीं, तो ये चाहते हैं कि जैसे तैसे देश में दरारें ही पड़ जाएं। अब थोड़ा बहुत कहानी की बात कर लेते हैं। Saif Ali Khan जो प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, Dimple Kapadia जिन्होंने प्ले किया अनुराधा किशोर का, वो भी प्रधानमंत्री बनना चाहती है, तो ये दोनों प्रधानमंत्री की होड़ में लगे हुए हैं एक तरफ। दूसरी तरफ एक वी एन यू, वो जे एन यू का मतलब वी मतलब वी की मतलब जे की जगह वी लगा दिया गया है, वो जे एन यू वाले वो जो देश के खिलाफ नारे लगाते हैं आजादी आजादी के, मैं अभी बात करता हूं उसके बारे में। तो वो वी एन यू के कुछ एक वहां पर स्टूडेंट दिखाए गए हैं जिनका अपना ही एक अलग कोई प्रॉब्लम चल रही है, किसानों के लिए खड़े हैं वो, मतलब वही सच्चे सिटीजन है भारत के, वही यहाँ का कर्ता धर्ता है, मतलब कर्ता धर्ता क्या है, उन्हीं को फिक्र है इस देश की, उन्हीं को फिक्र, फिक्र है किसानों की। आ, उनसे पूछो यार रबी की फसल और खरीफ की फसल होती क्या है, उनको डेफिनेटली ये भी नहीं पता होगा कैसे फसल उगाई जाती है, मतलब फसल पहले काटी जाती है या पहले फसल बोई जाती है, उनको ये ये चीज भी नहीं पता होगी, गारंटीड कहता हूं। और वो बात करते हैं किसानों के हक की। यहाँ पर ये आजादी के नारे लगाते हैं, जैसे जे एन यू में नारे लगे थे, भुखमरी से आजादी, हमें इससे बेरोजगारी से आजादी, ऐसे ऐसे जो आजादी के नारे लगाते हैं। तो एक चीज मुझे बताना यार, भुखमरी से आजादी और बेरोजगारी से आजादी का मतलब क्या है? तुम निकम्मे हो, आलसी हो तुम, तुमसे काम या मेहनत नहीं होती, पढ़ाई लिखाई नहीं होती, भीख मांगना आता है तुम लोगों को। देखो मुझे जितना पता है, जितना मेरे घर वालों ने मुझे सिखाया, अगर तुम्हें तुम्हारी गरीबी से बाहर निकलना है तो पढ़ो लिखो, मेहनत करो, अच्छे से अपने आप को काबिल बनाओ, ताकि तुम अपने आप को अपने दम के ऊपर गरीबी से बाहर निकाल सको। यही मुझे आता है और मुझे लगता है कि जो समझदार इंसान है वो यही करता होगा, अच्छे ढंग से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होगा गरीबी से।
ये नहीं सोच के बैठा कि मैं भीख मांगूंगा किसी से, कटोरा लेके बैठूंगा और आके कोई मेरे मुंह में मेरा नि, कोई निवाला डाल के चला जाएगा। ये आलसी निकम्मे ही लोग होते हैं जो आज़ादी का नारा लगाते हैं इस तरीके का, हमें बेरोजगारी से आज़ादी चाहिए। अरे बेरोजगारी है तो पढ़ लिख के बन जाओ ना आगे आके, खुद अपना स्टार्ट करने। तुम्हारे अंदर इतना दिमाग तो है नहीं, इतनी तुम्हारे अंदर शक्ति है नहीं, तो लोगों के पास यही होता है कि भीख मांग लेते हैं बैठ के भाई साहब। और इतने निकम्मे हैं, इतने आलसी हैं, इनके सामने अगर पका पकाया खाना भी रख देना तो इनके लिए कोई दूसरा आएगा जो इनके मुंह में वो खाना ठूस के जाएगा। इतने आलसी ये लोग हैं और ये बात करते हैं आजादी आजादी की। और ये यहां क्यों रुके, देश के खिलाफ नारे लगा देते हैं ना यार। और वो एक क्या कहते हैं, वो कश्मीर के खिलाफ, कश्मीर की आजादी लेकर रहेंगे, कश्मीर की आजादी, वो और लगा देते। वैसे आजादी तो दूर की बात, उससे तो राज्य का दर्जा भी छीन लिया भाई मेरे। अब तो यूटी बना के रख दिया, यूनियन टेरिटरी। पता है ना यूनियन टेरिटरी क्या होता है, केंद्र शासित प्रदेश। उसको तुम गूगल कर लेना, अच्छे से समझ जाओगे। हमदर्दी है। ये कुछ मुट्ठी भरी लोग हैं जिनका ना कोई धर्म है ना कोई जाति है, सिर्फ इनको एक ही चीज आती है, कैसे देश में लोगों के बीच जो विभिन्न संप्रदाय के जो लोग हैं या विभिन्न जाति के जो लोग हैं, कैसे उनको कोई एक इशू दिया जाए, कैसे इस देश की प्रगति को रोका जाए। डेफिनेटली अगर आप लोगों ने न्यूज़ नहीं पढ़ी है, इंटेलिजेंस की न्यूज़ नहीं पढ़ी है, तो बहुत एक बार जाके देखना, गूगल पर सर्च करके देखना, संसद की रिपोर्ट पढ़ के देखना, वहां पर बाकायदा ये चीजें चलती हैं कि बाहर से कैसे फंडिंग होती है, बाहर जो जो सरकार होती है, भारत सरकार है, वो अगर कोई डैम बनाने जा रही है, कोई सड़क बनाने जा रही है, तो यही जो लोग हैं वो कभी पर्यावरण का बहाना लेकर आ जाएंगे, प्रगति में रोड़ा अटकाएंगे। बहुत सारे उदाहरण है भाई साहब। अगर मैं इसके प्रोपोगंडा को साइड में भी हटाऊं और इसके सिर्फ और सिर्फ इसकी कहानी की बात करूं ना, कितनी अच्छी कितनी बुरी कहानी है, तो इसके जो नो एपिसोड, नो एपिसोड, मैं फिर से कह रहा हूं, नो एपिसोड इतनी लंबी है सीरीज इन्होंने बना के रख दी, इतना टॉर्चर ये, मतलब मैं इसको, मुझे इसको कंप्लीट करने में दो दिन लगे, मुझे नहीं पता बाकियों ने इसको एक दिन में कैसे देख लिया, मुझे इसको देखने में दो दिन लगे हैं यार, आराम आराम से देखना पड़ा क्योंकि यार सहन ही नहीं हो रही थी, इतनी बकवास थी। चाहते तो इस नौ एपिसोड को सिर्फ और सिर्फ दो या तीन एपिसोड में खत्म कर सकते थे। इतनी स्लो स्टोरी है, इतनी स्लो स्टोरी है, है ही क्या, कौन पीएम बनना चाहता है, कौन पीएम नहीं बनना चाहता, भाई साहब यही तो है और क्या है। और जो साथ में वो वीएनयू जो भी इन्होंने वो जेएनयू का बुलाया है, उनको एक तरीके से आदर्शवादी दिखाया <laughs> आदर्शवादी, तो वो जो है उनके जो कोई स्टूडेंट है उसको अपनी पार्टी मिलाना चाहते हैं, ये फलाना ढिमकाना, इन्होंने जो ये खिचड़ी पकाने की कोशिश की, इतनी ज्यादा बकवास ये स्टोरी है, बोगस स्टोरी। एक दो जो कलाकार है उनकी जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी लगी मुझे, बाकी के सारे के सारे जिन्होंने भी जितने भी कलाकार है इतनी बकवास एक्टिंग की है, ऊपर से वो बकवास डायरेक्शन है, इतना ही घटिया इनका मतलब परफॉर्मेंस, इतनी घटिया इनकी कहानी है। और पर्सनली मैं अपनी बात करूं मेरे पसंद की, तो मुझे पॉलिटिकल ड्रामा मूवी या सीरीज बहुत ज्यादा पसंद है, क्योंकि उसके अंदर जैसे दिमाग की जो खिचड़ी पकती है ना, सचमुच में कौन कहाँ है, क्या है, क्या कर रहा है, कैसे उसने किया, कैसे उसको मिला है, ये जो चीज़ है मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद है और देखने में बहुत मज़ा आता है, मुझे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। लेकिन भाई साहब जितना मैं एक्साइटेड था ना इस सीरीज को लेकर, वैसे ये बात कहना गलत है, मैं एक्साइटेड था क्योंकि जब मैंने इसका ट्रेलर देखा था तो कहीं ना कहीं अंदर से ये मुझे आभास हो गया था, पता चल गया था कि यार ये बिना प्रोपोगंडा के तो कोई चीज ला ही नहीं सकते। जैसे पाताल लोक आया था तो उसका ट्रेलर से पता चल रहा था कि ये क्या करने वाले हैं। लक्ष्मी मूवी आई थी तो लक्ष्मी जैसे उनका ट्रेलर दिखाया गया था, या लूडो जो थी, सारा का सारा जो बकवास जिन्होंने कचरा था, इनके ट्रेलर से पता चल जाता है। लेकिन वो अलग बात है कि ट्रेलर देख के मैं कभी कभी सोचता हूँ कि यार क्या पता मूवी के अंदर या सीरीज के अंदर कुछ चीजें अलग निकल जाए, लेकिन वही सेम चीजें निकलती हैं, प्रोपेगेंडा से भरी हुई चीजें तो होती हैं इसके अंदर। और अब ये जो लोग जो हैं ये सोचते हैं कि ऐसे सांप्रदायिक जहर घोलेंगे, लोगों के अंदर बताएंगे कि हाँ देखो यार ये ऐसे ऐसे कर रहे हैं, सरकार में ऐसा हो रहा है, इस देश का तो लोकतंत्र खतरे में पड़ गया है, यहाँ पर डेमोक्रेसी नहीं है, यहाँ पर इंटॉलरेंट ज्यादा हो गए हैं लोग, ये इंटॉलरेंट शब्द इनको याद करने में टाइम लग गया होगा, तो ये हो गए हैं बहुत ज्यादा, यहाँ पर तो देखो पुलिस मार रही है, अत्याचार कर रही है, किसी को कमाने की आजादी नहीं है, कोई सड़क पर नहीं चल सकता, किसान क्या फसल उगाएगा उसको ये आजादी नहीं है। सच में तुम्हें पता भी है किसान क्या उगाता है खेत में और किस भाव पे बिकती है, तुम्हें पता भी है उस चीज का। तो ये जो चीजें हैं वो लोगों के सामने ऐसे पोर्ट्रे करेंगे, पता नहीं भाई साहब देश में कितनी बड़ी प्रॉब्लम चल रही है, और एक्चुअल में इनको खुद नहीं पता होता कि पर वही है ना कि इनको तो इसी चीज के ऊपर अपनी रोटियां सेकनी है, ये इन्हीं का काम है। अब इनका जो काम है वो जैसे तैसे तो चलाएंगे, लोगों को भड़काने का काम करेंगे। और जो ये विभिन्नताओं में एकता जो इस देश में है ना, वो किसी दूसरे देश में नहीं है। ये जो अमेरिका है, अमेरिका में काले गोरे का जो लड़ाई चल रही है अभी भी वहां पर है, और जो वो उस वो उनसे एक हैंडल नहीं हो रहा। एक बात सोचो, यहाँ पर भारत जैसे देश में जहां पर 100 किलोमीटर जाने के ऊपर, जहां पर या 100 से भी पहले, जहां पर भाषा बदल जाती है, संप्रदाय बदल जाते हैं, धर्म बदल जाते हैं, जातियां बदल जाती हैं, वहां पर यह देश एक होकर खड़ा है। अब देखो यार, कुछ जितनी भी ये डिफरेंट डिफरेंट जो समुदाय है, धर्म है, जाति है, ऑब्वियसली बहुत से अलग अलग होते हैं, थोड़े बहुत मतभेद होते हैं, हर घर में थोड़े बहुत तो यार लड़ाइयां होती हैं, वो हर घर की अपनी एक कहानी होती है, लेकिन ये देश खड़ा है वहां पर। सोचो अगर ये वाली चीजें, इतनी विभिन्नताएं अगर अमेरिका में होती, वो तो बेचारा कब का अलग हो गया होता। ये तो ये देश के ही लोग हैं जो एक दूसरे से प्यार करते हैं, वो समझते हैं कि इस देश की एकता कितनी है, और इन जैसे लोगों को ये लोग पहचानेंगे कि देखो ये घटिया प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं एंटरटेनमेंट के नाम पर, लोगों के अंदर जहर घोलने की कोशिश कर रहे हैं, और लोगों को ये समझने की जरूरत है कि ये सिर्फ और सिर्फ अपनी रोटियां सेक रहे हैं, देश में बंटवारा या मेरे लोगों के अंदर कैसे मतभेद लाया जाए, उनमें जहर कैसे घोला जाए, ये लोगों को समझने की बहुत जरूरत है। और ऐसे लोगों से दूर रहो यार। ये जो मेकर्स हैं, मैं एक बात कहता हूँ, तुमसे नहीं हो रहा ना यार, छोड़ दो यार, क्यों फालतू के तुम अपने रुपए बर्बाद कर रहे हो, क्यों जनता के रुपए बर्बाद कर रहे हो, आराम से बैठो और जो अपने गंदा दिमाग है ना, जिसमें गंदी सोच, जाके उसका इलाज करवाओ। बहुत ज्यादा लेंथी वीडियो हो जाएगी यार, मैं इसको और ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता, चाहता तो और भी बहुत सारी चीजें यार दिल के अंदर कहने को, लेकिन बस बहुत है आज के लिए।
अगर किसी ने सीरीज देख रखी है, बेशक अगर आप फैन होंगे तो मुझे पता है कि गाली देने ही आओगे तो अरे अरे तुझे नहीं पता एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट बहुत अलग होता है मेरे दोस्त। एंटरटेनमेंट की एक व्याख्या, एक डेफिनेशन बहुत अलग होती है, उसके अंदर धर्म ला कर एक प्रोपेगेंडा फैलाना वो बहुत अलग चीज होती है। साफ तौर पे इसमें वो चीजें दिख रही हैं कैसे एक धर्म समुदाय को दूसरे धर्म समुदाय के खिलाफ या देश में ऐसे ट्रीट किया जा रहा है कि देखो यार इनके ऊपर तो अत्याचार हो रहे हैं, विक्टिम कार्ड खेला जा रहा है, देख धर्म के प्रति वहां पर उनके देवी देवताओं का मजाक उड़ाया जा रहा है। ये चीज गलत होती है इस चीज के अंदर, और ये देश में बहुत पहले से चलती आ रही है। और ये कहते हैं डेमोक्रेसी नहीं है, बावजूद इसके कि एक धर्म को गालियां देते हैं सरेआम और कहते हैं कि डेमोक्रेसी नहीं है। वाह, दोगलीपंती देख लो इन लोगों की। अगर जिन्होंने नहीं देखी है तो मैं यही कहूंगा कि यार ऐसी घटिया चीज देखने से तो बेटर है कि यार तुम लोग कुछ अच्छी चीजें सीखो, कुछ पढ़ लो, अपना संविधान पढ़ो, तुम खुद सीखोगे कि हाँ एक्चुअल में क्या लिखा हुआ है, डेमोक्रेसी का मतलब क्या है, और इस देश के बारे में जानो कि ये देश कहाँ स्टैंड करता है। गर्व हो गया यार इस देश के ऊपर जहां पर विभिन्नताओं में एकता है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।